हलो स्टूडेंट्स ऑपरेटर्स पिछली बार हम देख चुके हैं बट मैं आपको क्विक रिवाइस कराऊ ना विटिन वन मिनिट और उसमें ऐसा है कि यह ऑपरेटर्स अर्थमेटिक रिलेशनल असाइनमेंट लॉजिकल बिटवाइज मेंबर्शिप आइडेंटिफाई यह और प्लास ऐसे एक्स्ट और यॉप्रेटर्स अर्थमेटिक अपरेटर गेटर्स रोडेन्चेटर्स अत्य उप्लस मेंटेबोल डिवाइड परसंटेस एक्स्पोनेंट और डबल ड़िवाइड बिट्वाइज अपरेटर एंड एकसोर और होते हैं गाराइट शेप्ट टुलैफ भी होते हैं इस और नॉट इस ओते हैं कि इस नॉट होटे है यह ओकर कि वही चीज फिर कि अगे लॉजिकल मेंबरशिप और में इस और नॉट इन अब कि मेंबरशिप अपरेटर में प dalam आपने पिर और यह तो होते हैं यह म cái यह लॉजिकल बिटर एंड और नॉट पिर यह arithmetic प्लस माइनस इसमें important बात है कि single division जो है वो decimal में आता है और double divide जो है वो without decimal आता है पिर यह arithmetic assignment operator इसको augmented assignment operator भी बोला जाता है इसका मतलब यह होता है कि जमाल लो x की value 12 है और यहां दिये x plus equals to 12 तो x plus equals to 12 का मतलब है x equals to x plus 2 x की value 12 है तो 12 प्लस 2 14 इस तरह से यहां भी होगा जैसे लिखा x equals to x minus 2 तो 12 में से 2 गए तो 10 आ जाएंगे यह से इसमें लिखा x equals to x into 2 मतलब 12 तूज़े 24 इस तरह से यह काम करता है यह relational operator ने जो अंपरेशन ऑपरेटर को शो करता है यह भी प्रिसीड यह इनको पताता है अब अब आप आप अपरेटर में बेसिकली इंपॉर्टेंट चीज़ होती उनकी प्रिसीडेंस और उनका और आप इवेलेशन और आप इवेलेशन में क्या होता है कि कोन सा ऑपरेटर पहले परफार्म करेंगा कोन सबस्क्राइब तो इसी में इसी को बोलते हैं ऑपरेटर एसोशेटिविटिविट यह तो जो पहले आएगा वो पहले से कल्कुलेट होगा है तो अब उसके कोर्डिंग यह हम देख रहे हैं कर दो यह आपरेटर मेंली है यह वह पास्ट ऑप्रेटर जो है वह है वह एक्सपोरेंट ऑप्रेटर है इसमें ऐसा है कि आपको तो आदर मालनों सारे आपके exponent और सारे operators दे रखें तो very first जो calculator होगा वो exponent operator calculate होगा उसके बाद bitwise operator के तीन operator calculate होगा उसके बाद arithmetic operator के लिए 4 operator calculate होगा मतलब उसमें भी पहला start रहेगा फिर divide मतलब multiply, divide, modulus और फिर flow फिर next पर रहेगा addition और subtraction फिर right और left bitwise फिर bitwise हैं उसके बाद फिर bitwise फिर comparison operator को relational operator भी फोलते हैं पिर equality operator तो उसके लाशाइमेंट operator और पिर identity operator फिर उसके बाद member ship operator वो लास्ट में लॉजिकल operator पाइटान में सबसे आफ्री प्रायर की लॉजिकल उपरेटर की है उसको याद करने का तरीका है और सबसे पहली priority वेरी फर्स प्रायरिटी अब इसी को और और अच्छे शाम समझते हैं यह आपका दे रखा है इसमें यह भी वहीं है बस अंदर थोड़ा सा ज्यादा आखा इसमें आपने सिंपल ब्रेसेस भी ले रखें और इसमें थोड़ा सा सब्सक्राइब इसमें इसमें आपको जीडियर थिस इसमें कि इसमें पारंफिस कि प्राइरटी बेजे होती है जती हैं कि फंक्षिन काल की जिए फंस्राइब कर्णिक कर फंसरे सेखरेगे तर्ड ऐसे सलसेंगी और और स्रिदी फोर्ड सुर्स थारइडिचिक्राइड हो सुपाहरी होती हुआ यस प्राइर खुंद समय है है यह अंको ध्यान रखना रहा है इसमें दो चीजें इंपोर्टेंट है एक एसोशेटिविटी और उसका प्रेसिदेंस एक्सपोरेंट जो होता वो राइट टू लेफ्ट वर्ट करता है राइट साइट से लेफ्ट साइट के बगतर बाद कि सारे अपरेटर लेफ्ट टू रा करते हैं केवल एक्सपोरेंट और आसाइनमेंट राइट टू लेफ्ट वर करते हैं यह हमको समझने वाली बात है और यह इंपोर्टेंट है तो फिर मैं बता दू प्रीसीडेंस का मतलब क्या होता माझलों एक लस बी इंटू सी यह मैंने एक्जामपल दिया एक प्लस बी इंटू सी तो एक प्लस बी इंटू सी मतलब बी इंटू सी पहले होगा इसके बाद वो प्लस होगा कि यह उसके कल्कुलेशन का तरीका होता है तो यह मैंने आपको एक छोटा चाइजनापल दिया अब और गीजामपल है जिसको हम समझते हैं यह अपरेटर प्लस का जो ।स्थिप्शिट्छन व यह थो यह नियों बोटालों यह नहीं पर एक प्लस ट्रूर praz pub ईश्का शेंटुन सघ्काल करेनुक्त यह पुली सिंस फॉलनिन अ्यशमपल में कया उंप्तिक तो एंपिन ऑुटिकॉला और eva till को ने हो . अब यह एक इंपोर्टेंट बात यहां हम देख रहे हैं कि कैसे इवेलवेट होता है अब जैसी यह एक्जामबल हम देख रहे हैं इस एक्जामपल में हम देखा अब प्लस और मुल्टिप्लाय की प्रियरिटी तो मुल्टिप्लाय की प्रियरिटी पहले हैं इस एक्जामपल प्रियरिटी पहले हैं प्लस माइड़ यह देख रहा हूं यहां पर इसके प्रियरिटी पहले हैं इस एक्जामपल मुल्टिप्लाय की प्रियरिटी पहले हैं है कि अब ऑग कि अग्यों हुआ अगर आट की और आट धर आफ प्रेसिडेंस डे रहे दो इससींबल प्रेस्ट पहले सॉल्व कि अगर आपका यही ऐसा केल्कुलेशन होता 20 इंटू 30 प्लस पॉर्टी तो उसमें भी 20 इंटू 30 प्लस पॉर्टी इस तरीके से यह क्यालकुलेट हो रहा है इसको बोलते ऑपरेटर प्रेसिदेन्स या उनका और और उनका तरीका अब आगे पड़े हैं मैंने काल से यह एक्जामपल अच्छे से क्लियर हो गए होगा और एक्जामपल भी है अब इस एक्जामपल को ध्यान से देखा आप विल्यू फॉलों इस एक्स्प्रिशन विल भी वेरिवेटिए 15.0 divided by 4.0 प्लस 8 प्लस 6.0 अब हम वापस प्रियरिट देखते हैं किसकी प्रियरिटी पहले है तो जह हम वापस प्रियरिटी देखते हैं तो डिवाइट की प्रियरिटी पहले है यह दिवाइट की प्रियरिटी प्रियरिटी प्रोड़क्ट डिविजन रिमेंडर तो डिवाइट की प्रियरिटी पहले है तो 15.0 divided by 4.0 प्लस 8.0 प्लस एक प्लस हो अधिकी प्रेस पैले इसे को वोलते हैं इसारो इसको बोलते हैं घृद्यूंस इसमें आपको क्लियर हो जाओगा कि किस तरह से यह वर्ट करता है और कहां करते हैं तिर आगे बढ़ते हैं अब एक नया कापिक आपका आ रहा है करने आपरेटर और उनके प्रिसिदेंस पढ़े थे और आज हुम अब कोई भी प्रोग्राम पाइथन में सबसे पेले कंपाइल होता है कंपाइल होता फिर्ण कंपाइल करते इसका मतलब आप एरर फाइंड आउट करो अगर अगर फाइंड आउट होती है तो इसको एरर को रेक्टिफाय करने की प्रोसेस को डिवर्जिंग बोलता है जो एरर साथी वाटेवर एरर इस कमिंग आउट शोएंग है उसी आर सॉल्विंग एडर प्रोसेस काड़ डिवर्टी अब अब सबसे पहले आता है त्यूटू एरर इस प्रोग्राम में नौट एग्जीकुटर में जड़े ठोंग आउट्टू तो साथी बात है एग्जीकुटर में ना मतलब रन नी होना तो काम कंपाइल लो रन दोना होता वैसे पाइसान तो डारेक्टी डीवर्ट रना नी होता है तो तो संधल एग्जीक करों अंट։ तो पहना है syntax error, like any programming language, python has a rule to determine how a program is to reduce, this is called syntax error. syntax का मतलब जैसा भी आपने देखा, input कहां लिखना, simple bracket कैसे लगाना, conversion कैसे करना, सबसे पहले क्या लिखना, comment कहां लिखना, comment के लिए symbol कौन सा यूज़ करना, ये सारी चीज़े syntax के से related है, print statement में कितने argument पास होंगे, input statement में कितने argument पास होंगे, तो ये आपका लिखने syntax के लो, like any programming language, python has a rule that determine how a program is to reduce, this is called syntax. the interpreter can interpret a statement of a program, only if it is syntactically correct, so for example parenthesis must be in pairs, so the expression 10 plus 2 is syntactically correct, whereas 7 plus 11 not due to the absence of right parenthesis, we example with here, it includes two main, simple packet start over, then close over, whereas 7 plus 11 is not due to absence of right parenthesis, right parenthesis if any syntax error is present, the interpreter show error message and stop the execution error, search errors need to be removed before execution of the program, और वो error जो है, रिवो कर देगे तापका, प्रोग्राम रण हो जागी, तो ये debugging में तीन तरह की error है, syntax error, logical error, runtime error, logical error, logical error, logical error, logical error, logical error, but called semantic error, does not stop execution, but the program behaves incorrectly in production, but the program behaves incorrectly and produced undesired round output, अब देखो, important ही ही इसको प्रोग्राम रान हो जाता है, in this situation program will run anyhow, program run हो जाता है, तो उसको बोलते है, logical error, पर आपका output की possibilities गलगा जाता है, since the program intervenes successfully even the logical errors are present in it it is sometimes difficult to identify these errors for example if you wish to find the average of two numbers 10 and 12 we write the code 10 plus 12 upon 2 it would run successfully and produce the result 16 which is wrong the correct code to the find average should have 10 plus 2 divided by 2 to get the result output say last 10 plus 12 upon 2 so the output will be 16 so this is the logical error you know that you can read the simple interest प्रोग्राम बना रहोग हो तो सिंपर इंट्रस होता है P into R into T upon hundred अब आपके सब्सक्राइब करो P into R into T, T upon में अटेक्ड लिकिती है जलत हो सकती है, यह लिक्ति अपन हो मुट्प्लाय में इसी विक्तर आने की आपके सब्सक्राइब करो लेकिन विखेकर किसी लॉजीकल एरर की पॉसिबिटी से रती तो हमेशा आप सेपरेट करों को पी नोर्मली प्लस में डिफरेंस आता है रदा रता वालिफिकेशन में इसना गेफरेंस आने की पॉसिबिटी नहीं है तो यह तो यह जाती है लॉजिकल एरर यूजिए देने वाले बाते हैं जिसमें आपको क्लियर होगा कि किस तरह की एरार आती है नेक्स्ट ए रॉन टाइम एरर अब यह बहुत इंपोर्टेंट एरर होती है कि यह रॉन टाइम एरर जो होती है विस्टिकली एक नॉर्मल टर्विनेशन होता है है मैं निटाइम टामषण है ते लिशाइन आय॔र टवित्य अपम होती है अब ऐस्टिकली कि आपस्टिश्टली है है बाट इंटमरेटर करना थे पुर तो और तो अरुप्दिकली करता है अब जैसे दे रखा एक्जामपल जैसे वें वें वेंगे स्टेट्मेंट नहीं डिविजन ऑपरेशन इन प्रोग्रम बाइशने कि अब इसका मतलब क्या इसको मैं आपको बड़ा सिंपल एक्जामपल के थू मैं क्लियर करता हूं पहला है जैसे मानलो आपने दिया और डिवाइड बाइज इस तो मैंस के एक्वाडिंग तो रूई होगा कि पोर डिवाइड बाइज जीरो का मतलब यह हुआ कि इस मैंस के पाडिंग उसका इसल्ट इन वाइन आइड है अब हैंडल के से करोगा तो जो जो उसको देल करने के लिए तो मैंस के पाडिंग तो वह अगए अगए लेकिन आपको मालूमें कि यह इंफाने आता है तो उसको आपको हैंडल करना पड़ेगा उसकारे की एरव को कैसे आता है इसमें आपकी नहीं सिंटेक्टिकल दिखरी नहीं लॉजिकल एक्सेप्शन्स अलागी टेक्निकल टर्मिनालोजी फोड़ी सी ज्यादा और ही इसमाजने के पाइंट आफ से एक्सेप्शन्स और इनको एक्सेप्शन्स नहीं यह एक इंपॉर्टेंट चीज है तो आपके काम आने वाली बात है अब इसमें यहीं तब प्रोसेस ऑफ आइडेटिफाइइंग रिमुविंग लॉजिकल एसे लंटाम अरा इसकॉल डिवटी किसी भी चीज को आइडेंटिफाय करना उनको हटाना लंटाम एडेट चलाते है हुआ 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 है रुस्ति आइड डिबग ए परोग्रम वे यह तो एक तो यहा डिक्राइड थे दिश्पुलेंगेट यह टुआ के ला टिकवर्टेस और और यह बेसिकली आप जब यहां आपने देखा कि एरर आ रही है तो यह एरर इसी कारण से आ रही है लॉजिकल अब नया टॉपिक और हो रहा है दो टॉपिक अभी हमने देखे बड़ सिंप्लिफाइड फॉर्म में और आप एवेलिएशन और आप अपरेटर्स या प्रिसिदेंस आप अपरेटर्स और सेकर्ड वाला हमने देखा डी बड़िए और आगे हम देखें लो आफ कंट्रोल का मतलब होता है कंट्रोल एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर कैसे जाए किसे वर्क करें कैसे एक्जीक्यूट करें तो सबसे तीन चीजें होती है इसमें डिसीजन डिसीजन लूपिंग और जमती इसमें एक और इंपॉर्टेंट होती है हम इसको भी बोल सकते हैं है सिक्वेंस कंट्रोल एक हम इसको यह बोल सकते हैं है थार्ड इसको हम यह बोल सकते हैं और पॉर्थ अब इसमें बेसीकली सिक्वेंस कंट्रोल मतलब जब यह में सिंपल प्रोग्राम देहें है ना सेंपल इंट्रेस्ट के तो वह सिक्वेंस कंट्रोल आपका दूसरा दूश्रा सब्सक्राइब दूबर के सब्सक्राइब के प्रोग्राम जिस कि अपका सीक्वेंस कंट्रोल लिए मतलब उसमें एक सीदा साथ मैथमेटिक सलता है एक इंपिट फोरिस इंडा हुट्ट इचक टो ने। hugए हिए एट ़िया ऊरे क्या कोट्रां प्रॉपर्इस ऐंसे हिए पॉरह अउथा अउनुक्प्रड़ इंदfly है क्रॉपर इंपट लए प्रोफर प्रॉसेस यो प्रॉपर आउपकर इसलिए सो फर्लोप मैं मस्टẵर रटेख computer कि साथ सब इसको आप ऐसा भी बोल सकते हों एक बने लिक रहां कंट्रोल स्टेक्मेंट भी बोला जाता है कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब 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 नेक्स ॅटो में भता लिया इस्टेट परव्स प्रोग्राम विह नू अफिर बजगा की का गपडанд Ov को मिलें इस प्राओ और समॉल कें आप की यह कि अ मैं Il और इश्जा Ho कि रिद मिलें आंखीanka सब्सक्राइब करा है इसमें कंपरिजन होता है और इसमें कंपरिजन होता है तो इसके इन मीट मंधिकशन है तो इसमें के एक इन मुलुटरिटिप इसक्रील मद श्रॉच का इन है तो वो आपका केलाता है decision making statement इसको हम इस आगे पड़ेंगे तो प्राइंट के एक्जामपल जो है इस कर्दिशन है इस कर्दिशन में कंपैर करते हैं तू वाल्यूस का या तू और मोर देन तू वाल्यूस को पर एक और उसके करते हैं यह प्रक्टेंस के लिएउगाएं तो वरल्यूस के आपके से रहें खुलाइब के एक एकर रहां के क्वार सक्वेशन परक्टेंडिशं के वाल्यूस के थालवान। के बाते चन्पराइब धन्स लेक्षाया रेक्षाया तुछॉ प्रणाइब याज बाते लेख्टव स्पायव। को बाते लेग देतें लेख्टॉ हम घंपर करेंगे तो उसका ओप्तम या तो तू आ ज़िए अब दरा थ्री में स्कूर इडिफ यह तरीके से लिख सकते हैं स्यर्ट क्या एलता के शोङंता से ले वेुट पीचाद शीर में और शाहाइए है इसकंदिशन और कीच्छा और भॉक्त मिसाय सकते हैं कि इसमें याद रहना प्रस्ट करेक्टर कभी अपिडल नहीं आता है अब यह जो आपने लिया यह इसको मैं इसको सिंटेट्स लिखके बता रहा है कि एक सिंपल एज का प्रोग्राम लिया है कि इसका सिंटेक्स का मतलब फॉर्मूला होता है यहां पर भी इसको सिंटेक्स बोला जाता और अगर आप कोई प्रोग्रामिंग लेंग्वेश तो हम यह याद रखें कि उसका सिंटेक्स हमको पता होना बुझ जरूरी तो इस कंडिशन कॉलन जैसे आप कॉलन इंटर करेंगे यहां से वह इंडेंडेशन शुरू होगा यहां रखने यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यह यहां पर कि इस्टेट्मेंट लिख देता है कि इस्टेट्मेंट इस्टेट्मेंट कि एक से ज्यादा विए सकते हैं इसका सिंटेक्स है कि सिंटेक्स का मतलब फिर बता रहा हूं उसके एक्वार्डी इंप्लिमेंट होगा जैसे यहां पर एग्जांपल भी दिया होगा यहां इप कंडिशन के बाद कॉलन लगता और कॉलन के बाद जैसे आप इंटर्प्रेस करेंगे जैसे आप इंटर्प्रेस करेंगे वह करसर नीचे आ जाएगा और आप उसके एक्वार्डिंग वर्क कर पाएंगे मतलब जितने स्टेक्मेंट होंगे वह एक सब्सक्राइब वहां पर आ सकते हैं तो यह के लाद यह सिंपल इप कंडिशन है इसमें केवल ट्रू पार एक्जिक्यूट होगा इसमें अगर बाइदर पाल्स कंडिशन होती है तो ए सब्सक्राइब करें के लिए यह करते हैं तो हम एक प्रोग्राम के फॉर्म में बना लेते हैं कि अभाइथान इस्टार्ट करने है पाइथान आई डी एली नई फाइल बनाएगे हम वे आर क्रियेटिंग न्यूव पाइल अब यह हम काय का प्रोग्राम बना रहे पहले हमको कमेंट मालूम होना ची कमेंट हमेशा देना जरूरी है कमेंट देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा हमको समझना आएगा हाला कि कमेंट हम अपने आपको करने के लिए बताते हैं कमेंट अप्शनल होती है कंपल सही होती है अब यहां पर हम यह तेक कर रहे हैं यह परसन मैच्वर है तो आउट्पूट आया प्रोग्राम फार्टू चेक तर रिजल्ट एफ परसन इस मैच्वर यह चेक कर रहे हैं तो एज लिए हम ने एज को हमने इंटीजर में कनवर्ट करा यह यहां पर एज इंटर यह एज को कंपेर करा इफ एज ग्रेटर देन इवल टूएटी तो एज ग्रेटर देन इक्वाल टूएटीन अगर आप एज एटीन से ज्यादा है तो अब इसमें यहां पर हमने इस यह लाइन की कमेंट अब इस लाइन की कमेंट में इस ध्यान रखने वाली बात है कमपाइलर इसको कमपाइल करेगा इस लाइन को इसके बात की लाइन को कमपाइल नहीं करें तो यह चीज देखने लाइक है इसमें यह दे रखा है कि एज ग्रेटर देन इक्वाल तो एटीन अब हम इसको सेव करते हैं पिर रन करते हैं अब हमने दिया तो आपको दोनों चीज़े समझ में आ जाएगी कैसे वर्क कर रहा है अब माल्लो इसको वापस रहन करते हैं और यहां हमने दे दिया 40 तो आउट पूट नहीं आएगा जर्विल भी नौपूट तो यह क्यों क्योंकि यह कंडिशन पाल्स हो गई अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात और बदाना थी कल हमने ऑपरेटर पड़े तो यहां ऑपरेटर कुन सा यूज हुआ यहां तीन ऑपरेटर यूज हुए यह रिलेस्टनल ऑपरेटर और फिर यह अच्छा एक और बात जैसे हमने यहां लिखा अब आप देखो जैसे आप इंटप्रेस करोगे करशन यहां तो यह ध्यान लगने वाली बात है इंडेंडेशन मतलब यह स्पेस ऑटमेटिकली छुटेगी यह बात ध्यान रखना जो मैंने जिसको हाइलाइट करा इस स्पेस इस विल ऑटमेटिकली रिमोव यह बहुत इंपॉर्डेंट चीज है मैंने खाल से आपको समझना आया होगा कि इस कंडिशन की जरूत क्यों पड़ी इस कंडिशन प्लो आप कंट्रोल को बता रहा कंट्रोल स्टेप्मेंट को बता रहा जब दो या दो सदीक चीजों को सब्सक्राइब करते हैं और उसके कॉर्डिंग को वर्ट होता है तो यह चीजें हैं इसके कॉर्डिंग हम काम करते हैं अब आगे बता देते हैं इसमें वैसे एक और कंसेप्ट चलता है कि इसमें आप एसा भी कर सकते हो जैसे इसी को उल्टा कर दिया पने इस इसी को आपोसिट कर देता हूं कि इसको में इसा कर देता हूं कि पर सब्सक्राइब की डेफिनेशन यहीं है यह मलें आप चाहों तो यह वाली हटा देते हैं और यहां पर नॉट इलिजिबल तुग प्लेज दें अब यह दूसरी वाली कंडेशन के लिए अठारा से कम है इसमें अपने को अठारा से कम बताना पड़ेगा इक्वाल्टू को साहीं अठाना पड़ेगा यह समझने वाली बात है और ज़रूरी नहीं है आप वेरियाब अब यहां अब यहां मैंने दिया तो नॉट इलिजिबल टू लेकिन आप में ऐसा दिया है कि अग्रंटी तो कुछ भी आउटूट में आए तो एक सिंपल कंडिशन है जो हमने देखी है इसके और यह आपने देखा ही है यह फैल सिफ कंडिशन अब आगे देखे हैं हाँ हाँ यह भी एक समझने वाली बात है यह कंडिशन क्यों यह फैल से हैं यह फैल्स है कि यह फैल्स नियुक्त यह फैल्स कंडिशन और इसको भी अब पर दोनों की वेल्यू बताएगा यहां पर कंडिशन की वजह आपने चरण के बढ़ा न करते हैं यह तो यह पार एक्सिकुट होगा और कंडिशन फॉल्स दो यह वाला पार्ट एक्सिकुट है जो आप पर ने प्रोग्राम के प्लॉटिक कि हम वर करेगे और उसमें कलियर होगा कि केसे वार्ट करेंगे शाहे तो आपन उसी सिंटेक्स को यह सेंटेक्स आफ चाहे तो लिख सकते हैं और उसी प्रोग्राम को आप इलीजिबल नौट इलीजिबल दोनों के इसाफ से बना सकते हैं मैं भी आपको उस प्रोग्राम को बता ही देता हूं ने ने लिया और यहां हमने बोला greater than equal to 18 इलीजिबल टू वोट और यहां हमने क्या करा एल्स दे दिया देखो अब यह करसर जैसे मैं इंटरप्रेस करूँ और ध्यान देना इलीजिबल के बाद कर कॉलन है उस कॉलन के बाद आप देखोगे तो इंटरप्रेस करूँगा तो लेफ्ट साइड में आएगा यहां आया इसको बोलते हैं इसे मतलब या तो पहली यह वैल्यू यह वैल्यू का यह वैल्यू पार टू अब आपन देखते हैं इसको बोलते हैं इफ एल्स का मतलब होता है ट्रू और फॉल्स दोनों केस में प्रोग्राम आपका चलेगा तो मैं आपको दोनों केस में आपको प्रोग्राम चला रहा हूं यह लिया इंटर्योर एज मैंने दी 20 तो यहां आजाएगा इलिजिबल तुबोर्स मतलब एक कंडिशन टू हुई यह पहली वाली कंडिशन ने जब टू हो रही है कि एज की वैल्यू मतलब आपने 20 दी तो 20 ग्रेटर दन इक्वाल टू 18 2018 से बढ़ा है तो यह वाला स्टेट सेकंड वाला वापस अब 18 से कम पर करते हैं 14 नॉट इलिजिबल टू अब देखो आप प्रोग्राम दोनों केस में चल गया है अब 14 यह 14 14 ग्रेटर देन इक्वाल टू 18 नहीं फॉल से तो फॉल से तो एल्स पार्ट एक्जिकूट होगा एल्स पार्ट एक्जिकूट होगा तो यह आज के लिए इसमें इत्ते ही रखते हैं बस इसमें एक और चीज़ आपको ब्रीट में बता रहता हूं कि यह जो अपनने लिया आई है यह कंडिशन यह ट्रू कंडिशन पर यह और फॉल्स कंडिशन पर दोनों आखरी में इस्ट्रेक्मेंट आएंगे तो दिखान नयुक्त प्रव्लम आएटाप उस ग्रूप में तूश्ट नहीं आएगे डिया जो नहीं की अधिखते हैं ट्रूप अएगे जो इस नहीं आएगे तो तो फॉलिए वर्लम में गाता है था वारी में पर आईज़ में जबता पर एट आपको अधिया आएगे तो पर आपको